आज की इस एपिसोड में हम डिसकस करने वाले हैं जो मेटो इस्टॉक के बारे में चुकि इसके कोर्टरली रिजल्ट आज आने हैं जहां यह और यह बेसिस पे देखें तो रेवेन्यू में कुछ इंक्रीज होते वे दिख सकता है और जो लोस है वो नेरो होते वे दिख सकते लेकिन प्री रिजल्ट इसमें देखेंगे कि डाउन ट्रेंड में ट्रेड होते वे दिख रहा है और आज का वोल्यूम अगें मोर दें 10 करोर के आसपास का है 3% डाउन यानि 3% के डाउन ट्रेंड पर यह स्टॉक ट्रेड होते वे दिख रहा है मेरा प्रसनली मानना होगा क कि अगर आप buying करना चाह रहे हैं तो इस समय थोड़ा caution बरते हैं जब तक कि result नहीं आ जाता है pre-result buying करने की गलती नहीं करना चाहिए ऐसे stock में जो already 40% downtrend में trade हो रहा हो और देखेंगे तो अभी भी इस stock में base positive आते वे नहीं दिखा है continuous चाहिए आप 3 month basis 1 month weekly या फिर डेली बेसिस पर देखेंगे तो continuous stock downtrend में ही trade करते वे दिख रहा है हालांकि इस stock में अगर आप delivery देखें तो delivery भी 40% तक की delivery दिख रही है और जो मेटो के level को अगर आसानी से देखेंगे और ये stock अगर मैं आपको levels की बात करूँ और ये level अगर 44 के level को break करता है तो again painful हो सकता है और ये stock 40 और 36 तक के levels को भी touch कर सकता है और अगर ये stock upside देखें 48 के level को respect करता है result के बाद तो surely position लिया जा सकता है for target of 56 to 60 तक के targets के लिए तो हम wait करेंगे result कैसा होता है उसके बाद ही position लेने की सला रहेगी